नमस्कार, आप देख रहे हैं NewzWorldIndia, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान।
और मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। आज छह फरवरी है और साथ ही साथ किसान ने छह फरवरी को चक्का जाम करने का ऐलान पहले किया था, लेकिन बीते दिन ये खबर सामने आती है जहां पर किसान नेता और साथ ही साथ सभी किसान ये बोल रहे हैं कि uttar pradesh, उत्तराखंड और दिल्ली में बिल्कुल भी चक्का जाम नहीं किया जाएगा, अलग अलग जगह बैठ के शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन किया जाएगा और जिलाधिकारी को ज्ञापन भेजा जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार पहले ये खबर सामने आई थी कि छह फरवरी को चक्का जाम होगा, चाहे दिल्ली हो चाहे uttar pradesh हो, लेकिन अब यह फैसला बदला गया है। तो आखिर फैसला बदलने के पीछे निर्णय क्या है, क्या सोच है और शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन अगर करने की बात कही जा रही है, धरना देने की बात कही जा रही है, तो वो मुमकिन हो पाएगा या नहीं? क्योंकि छब्बीस जनवरी की जो तस्वीरें सामने आई थी वो अपने आप में भयावह तस्वीर थी, जिस तरीके से तलवार से हमला किया गया, लाठी डंडों से हमले किए गए। अब ये बात कह दी गई है कि छह फरवरी यानी कि आज बारह बजे से लेकर तीन बजे तक का समय दिया गया है और इस समय के बीच में आज जो जो किसान जिस जिस क्षेत्र में है वहां पर सड़क को जाम करेंगे, आराम से बैठा जाएगा और प्रदर्शन करके जिलाधिकारी को ज्ञापन दिया जाएगा। तो सबसे बड़ा सवाल यह है कावेंद्र, जिस तरीके से पहले भी वादा किया गया था वो वादा तोड़ा गया था और अब फिर से वादा किया जा रहा है कि दिल्ली कूच नहीं किया जाएगा, uttar pradesh नहीं जाया जाएगा, उत्तराखंड नहीं जाया जाएगा, लेकिन जो प्रदर्शन होगा वो बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से धरना दिया जाएगा और उसके बाद जिलाधिकारी को ज्ञापन दिया जाएगा।
जी बिल्कुल
तो किस तरीके से आप इसको देख रहे हैं?
जी बिल्कुल। देखिए, फैसला बदलने के पीछे जो भी वजह रही है, ये जो नरम रुख जो अख्तियार किया है अब किसान नेताओं ने, इसके पीछे कहीं ना कहीं प्रद्युम्न ऐसा लगता है कि छब्बीस जनवरी को जो चीज़ें हाथ से निकल गई थी, तो ऐसे में ये फैसला मेरी नज़र में मैं इसको सही मानता हूँ, क्योंकि बहुत बड़ा आंदोलन हो चुका है, इसमें लाखों की संख्या है और इसको समेट के चलाना थोड़ा सा मुश्किल नज़र आता है, क्योंकि वॉलंटियर्स की कमी है और बाकी भी तमाम चीज़ें हैं।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि कई सारे संगठन देखिए, जैसे कि चालीस संगठन जो हैं एक साथ कोई एक्टिविटी करते हैं तो उसमें किसान नेताओं की भूमिका बहुत अहम हो जाती है।
हम्म
तो ऐसे में इस चीज़ से दरकिनार नहीं किया जा सकता इस चीज़ से कि छब्बीस जनवरी को जैसे स्थितियाँ बिगड़ी वैसे स्थिति अब ना बिगड़ जाए, इसको देखते हुए किसान नेताओं ने अपना जो फैसला है वो वापस लिया होगा। लेकिन इस पूरे आंदोलन में जिस तरीके से Rakesh tikait की मैं यहां पर बात करूंगा, क्योंकि अब वो आंदोलन के पोस्टर बॉय बनकर निकल आए हैं।
हम्म
अब Rakesh tikait सरकार के, पहले आपको बता दूं कि भाजपा के कट्टर समर्थक माने जाते थे, उन्होंने ऐसा कहा भी, उनके बड़े भाई नरेश टिकैत ने महापंचायत में भी ऐसा कहा था।
हम्म
तो ऐसे में अब जब पूरी तरीके से स्थितियां बदल चुकी हैं, जो नए डेवलपमेंट हम लोग देख रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं ऐसा मालूम पड़ रहा है कि Rakesh tikait ने अब जो अपना रुख है वो नरम किया है थोड़ा सा सरकार के प्रति।
हम्म
जैसा कि उन्होंने कहा भी कि जैसे जब फ़ोन कॉल की बात आई थी, आपको पता है, तो फ़ोन कॉल के वक्त भी उन्होंने कहा था कि ठीक है हम बात करेंगे, टेबल पे बात होगी।
हम्म
तो स्थितियां संभलती हुई नजर आ रही हैं, लेकिन पूरी तरीके से कब संभलेगी ये तो अभी बताना बहुत जल्दबाजी हो सकती है।
हम्म
लेकिन जिस तरीके से आज जो होने जा रहा था। आज जिस तरीके से चीज़ें बताई गई थी उस तरीके से अब नहीं हो रही हैं, इनको थोड़ा सा फॉल्ट दिया गया है।
हम्म
लेकिन ऐसे में ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि किसान नेताओं ने इस चीज़ को समझा कि अभी वो मैनेज करने की पूरी तरीके से स्थिति में नहीं है, तो इसको कहीं ना कहीं सही मानना जा सकता है इस फैसले को।
हम्म बिल्कुल, क्योंकि ये भी कहा जा सकता है कि राकेश टिकैत को ये भी डर हो कि छब्बीस जनवरी की जैसे स्थिति खराब हुई थी, ऐसे में अब जो कूच करने की बात कह दी गई है, अगर ऐसे में प्रदर्शनकारी उग्र हो जाते हैं या फिर जो असामाजिक तत्व होते हैं वो जानबूझकर ऐसा कुछ करना चाहें तो स्थिति बहुत भयावह हो जाएगी। क्योंकि बाहर से भी रिपोर्ट आई है और लगातार इनपुट तो मिल ही रहे हैं सुरक्षा एजेंसियों को। ऐसे में अब क्योंकि जो बाहर के सेलिब्रिटीज़ हैं या फिर बाहर की तरफ से जो लोग रहते हैं, विदेश में रहते हैं, वो अब प्रदर्शन कर रहे हैं। अमेरिका की तरफ से पहली प्रतिक्रिया आई और सरकार को सही उन्होंने बताया था, लेकिन अब जब ये स्थिति आ गई है कि पहले लगातार ये कहा जा रहा था कि छह फरवरी को चक्का जाम किया जाएगा और उससे एक दिन पहले ही ये निर्णय लिया जाता है कि चक्का जाम नहीं होगा, शांतिप्रिय तरीके से धरना दिया जाएगा, तो आखिरकार निर्णय ले लिया गया। लेकिन इसके पीछे की सोच शायद ये हो सकती है कावेंद्र क्या, क्योंकि जिस तरीके से असामाजिक तत्व जो पहले भी ऐसा प्रदर्शन और उग्र हो गए थे, अगर वो अब करते हैं तो जो आंदोलन चल रहा है वो मजबूत की जगह कमजोर हो जाएगा।
जी बिल्कुल, देखिए आंदोलन जो है वो दिल्ली का ना रहकर पूरे देश का तो था ही, अब इंटरनेशनल लेवल पर भी पहुंच गया है।
हम्म हम्म
तो अब जिस तरीके से प्रोपेगेंडा की भी चीज़ें आ रही हैं, जैसे रिहाना ने जो ट्वीट किया था, मशहूर पॉप स्टार हैं, उन्होंने ट्वीट किया, उसके बाद मीना हैरिस ने भी ट्वीट किया, तो ये अब जो इंटरनेशनल जो लोग हैं, जो बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं, वो लोग भी इस आंदोलन में अब कूद पड़े हैं।
हम्म
तो ऐसे में अब गंभीरता दिखाने की बहुत ज़रूरत है।
हम्म
अब आंदोलन को लेकर गंभीर हो जाना चाहिए, क्योंकि आंदोलन केवल दिल्ली की जो सीमाएं हैं उधर तक सीमित नहीं रह चुका है। देश में तो धीरे धीरे फैल ही रहा था, पैर पसार रहा था, अब ये इंटरनेशनल लेवल पर जा पहुंचा है। तो ऐसे में किसान नेताओं ने बिल्कुल सही किया, गंभीरता दिखाने की जरूरत है, क्योंकि ऐसे आंदोलन में कोई बाहर का जो तत्व, जैसे कि आपने अभी जिक्र किया था, असामाजिक तत्व की भी एंट्री हो जाती है।
हम्म
छब्बीस जनवरी को हमने देखा कि किस तरीके से लोग आ गए और क्या क्या घटनाएं पूरे देश ने देखी, किस तरीके से उस दिन देश को शर्मसार भी होना पड़ा।
हम्म
तो ऐसे में इस जब ये फैसला किसान नेताओं ने लिया है तो ये बहुत उनकी गंभीरता दिखाता है, मैच्योरिटी लेवल एक दिखाता है कि आंदोलन जो है वो अब बहुत बड़ा हो चुका है, आंदोलन जो है बहुत विशालकाय हो चुका है।
हम्म
तो ऐसे में अब यहाँ पर कोई भी छोटा सा भी कदम बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकता है।
हम्म
तो ऐसे में ये जो भी डेवलपमेंट हुआ है ये सही है, इसको सही नज़र से ही आंका जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ज़रूरत है कि किस तरीके से आंदोलन को बांधे रखा जाए। एक छोटी सी भूल हुई तो फिर समझिए आंदोलन खत्म।
हम्म बिल्कुल, क्योंकि ऐसे में आंदोलन यहाँ पर लगातार जारी है, तो पुलिस का मास्टर प्लान क्या होगा? क्योंकि छह फरवरी को ये साफ बोल दिया है, आज के दिन ये बोल दिया कि बारह से लेकर तीन बजे तक का हम लोग प्रदर्शन करेंगे, धरना देंगे, तो दिल्ली पुलिस या uttar pradesh पुलिस संभाल पाएगी स्थिति को?
जी बिल्कुल, देखिए पुलिस जो है वो अपनी पूरी बंदोबस्ती के साथ तैयार है।
हम्म
पुलिस ने जिस तरीके से अभी बीते दिनों आपने देखा था, जिस तरीके से कीलें भी लगाई गई, जिस तरीके से लेयरिंग की वहां पर पूरी चीज़ की गई है, इसको देखते हुए पुलिस कहीं ना कहीं पूरी नजर तैयार नजर आ रही है।
हम्म
बंदोबस्ती उनका पूरा एक्टिव है।
हम्म
हम गाजीपुर बॉर्डर पर जाते हैं, टीकरी बॉर्डर जाते हैं, सिंघू बॉर्डर जाते हैं, वहां पर देखते हैं कि जो पूरा का पूरा जो सुरक्षा घेरा है वो बहुत शुरू से ही देख रहे हैं हम लोग कि वो बहुत सुदृढ़ ढंग से किया हुआ है।
हम्म
तो ऐसे में पुलिस की भी भूमिका यहाँ पर बहुत अहम है, क्योंकि सरकारें अपनी जगह हैं, किसान अपनी जगह है, लेकिन आंदोलन में कोई भी गड़बड़ ना हो जाए ऐसा देखना पुलिस की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। क्योंकि देखिए छब्बीस जनवरी के बाद क्या हुआ कि किसानों ने सीधे सीधे पल्ला झाड़ लिया।
हम्म
किसानों ने कहा इसमें गलती किसकी है, पुलिस की गलती है, इसमें गलती किसकी है, सरकार की गलती है।
हम्म
तो ऐसे में अगर कुछ भी होता है, छोटी सी भी हिंसा होती है या बात बिगड़ती है, तो इसमें पुलिस का रोल बहुत अहम माना जाएगा। तो ऐसे में अभी फिलहाल के लिए मैं बताऊं तस्वीरें क्या हैं कि uttar pradesh पुलिस और वहां पर दिल्ली पुलिस, दोनों पुलिस पूरी बंदोबस्ती के साथ तैयार है और पूरा एकदम जो उसे प्रोटेक्शन लेयर जो कहते हैं वो पूरी मजबूत अभी नजर आती है।
हम्म बिल्कुल, एक बार हमारे दर्शकों तक ये अहम जानकारी पहुंचा देते हैं कि किसान आंदोलन जो चल रहा है वो करीब करीब बहत्तर दिन तिहत्तर दिन से होने आ रहे हैं। ऐसे में लगातार दिन एक एक दिन करके बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन छब्बीस जनवरी की जो घटना होती है वो घटना के बाद किसान थोड़े कमज़ोर पड़ते हैं, आंदोलन कमज़ोर होता है। लेकिन जब राकेश टिकैत रो देते हैं और ये कह देते हैं कि अगर मेरी गिरफ्तारी होती है तो आत्महत्या कर लूँगा, अलग तरीके से उनकी प्रतिक्रिया यहाँ पर सामने आती है। तो किसान लगातार बाहर महापंचायतों का दौर चल रहा था, वहां पंचायत हुई, उसके बाद फिर यहाँ पर टीकरी और गाजीपुर बॉर्डर पर पहुंचने का जो सिलसिला है वो शुरू हो जाता है। अब स्थिति फिर से मजबूत यहाँ पर किसानों की दिख रही है। अब बात आती है छह फरवरी यानी कि आज की। आज बारह से लेकर तीन बजे तक का समय दे दिया गया है। कुछ ही घंटे बाद बारह बजेंगे और ऐसे में फिर तीन बजे तक का ये जो समय है ये बड़ा ही कठिन रहने वाला है, क्योंकि स्थिति को नियंत्रण करना पुलिस के ऊपर बहुत भारी जिम्मेदारी हो जाती है, जिसमें कि पुलिस के ऊपर पहले से ये प्रेशर रहा है, क्योंकि छब्बीस जनवरी को जो स्थिति खराब हुई थी उसके बाद पुलिस पे होता है जो दो गुना प्रेशर वो हो जाता है। और ऐसे में किसानों की तरफ से ये बात भी कह दी गई है कि दिल्ली के जो बाहरी इलाके हैं वहां पर चक्का जाम और वहां पर प्रदर्शन किया जाएगा। तो अगर स्थिति खराब होती है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? आखिर कब तक इस तरीके के आंदोलन चलते रहेंगे? इसका रिजल्ट कब निकलेगा? सबसे महत्वपूर्ण सवाल यह है, क्योंकि जो लड़ाई लड़ी जा रही है, जो जंग लड़ी जा रही है अपने हक के लिए, उस हक के लिए कब इसका फाइनल रिजल्ट सामने आएगा, कब सरकार बात करने की कोशिश करेगी, ये अभी तक कोई कह नहीं सकता। ना किसान नेता इस बात को कह रहे हैं, क्योंकि किसान नेता हमेशा ये बोलते हुए आए हैं कि हम अपनी मांग मनवाने के बाद ही घर वापस जाएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए।
जी
ऐसे में काफी दिन, दो महीने का समय बहुत लंबा होता है और उसमें भी वो भी इतनी सर्दी भरी रात में वहां पर सोना, स्थिति ठीक है, वहां पर सब इंतजामात हैं, लेकिन फिर भी एक घर में सोने की बात और एक सड़क पर सोने की बात में जमीन और आसमान का फर्क होता है। फिर भी लड़ाई जंग और उनकी जारी है, लेकिन जब बात आ जाती है अपने हक की तो वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। अब सरकार की अगर बात करते हैं तो सरकार की तरफ से ये प्रतिक्रिया आती है कि प्रधानमंत्री मोदी ये कह देते हैं कि मैं एक फोन कॉल की दूरी पे हूं। तो आखिरकार वो फोन कॉल होगा कब, कब वो बातचीत हो पाएगी, कब ये आंदोलन खत्म हो पाएगा? भले ही चक्का जाम ना हो, भले ही दिल्ली कूच ना की जाए, लेकिन जो आम जनमानस है उनको तो परेशानियों का सामना दिन ब दिन करना ही पड़ रहा है, क्योंकि जब किसान आंदोलन चल रहा है तो कोई भी हाईवे बंद है, चाहे टीकरी बॉर्डर हो, चाहे गाजीपुर बॉर्डर हो, चाहे सिंघू बॉर्डर हो, वहां से रास्ते तो निकलते ही है ना, उन रस्तों पर आवाजाही बिल्कुल तरीके से ठप हो चुकी है।
जी
और ऐसे में माहौल ना बिगड़े इसके लिए वहां पर अतिरिक्त जो सुरक्षा बल है वो वहां पर लगाए हुए हैं, दिल्ली की पुलिस लगाई हुई है। तो ऐसे में जो इतने इंतजामात उनकी सुरक्षा के लिए किए गए हैं, अगर इतने इंतजामात दिल्ली की सुरक्षा के लिए किए जाएं, क्योंकि अभी बीते दिनों ये भी खबर आई थी जहां हल्का एक बम ब्लास्ट हुआ था।
जी
ऐसे में वो बम ब्लास्ट के ऊपर अगर सुरक्षा के इंतजाम किए जाते तो स्थिति नियंत्रण में की जा सकती थी। लेकिन ऐसे में अगर बात करते हैं आम जनमानस की, तो आम जनमानस बड़ा ही परेशान हो रहा है, खुद सड़क पर उतर रहे हैं और ये बात बोल रहे हैं कि आंदोलन को खत्म कराना चाहिए, और क्योंकि सड़क पर जाने से दिक्कत हो रही है, ऑफिस जाने में लेट हो रहा है, तो परेशानी तो लोगों को हो ही रही है।
जी बिल्कुल। देखिए, आंदोलन में शुरू से ही वो हुआ था, शाहीन बाग को देखते हुए शुरू से ही जो डेडलॉक की स्थिति थी वो बन गई थी।
हम्म
सरकार एक तरफ प्रस्ताव पे प्रस्ताव दे रही थी, संशोधन की बात कर रही थी, लेकिन किसान मानने को हरगिज राजी नहीं थे, जिद्दी हो चुके थे यहाँ पर दोनों तरफ।
हम्म
लेकिन पहला डेवलपमेंट तब देखने को मिला जब सुप्रीम कोर्ट ने इंटरफेयर किया, चार लोगों की कमेटी बनाई गई, तब लगा कि कुछ बात शायद आगे बढ़ेगी, लेकिन उसके बाद भी ऐसा कुछ नहीं हुआ, किसानों ने इसे सिरे से खारिज कर दिया।
हम्म हम्म
इसके बाद आपको बता दूं प्रद्युम्न की जब छब्बीस जनवरी वाला इंसिडेंट होता है, उसके बाद अगले दिन जब हम गाजीपुर बॉर्डर की स्थिति देखते हैं, टिकरी बॉर्डर की स्थिति देखते हैं, तो बहुत सारे किसान घरों को वापस निकल गए थे।
हम्म हम्म
और जिस तरीके से Bharatiya Kisan Union भानु गुट की बात करूं या फिर किसान मजदूर संघ की बात करूं, इन लोगों ने भी जो अपना हाथ खींच लिया था तो लग रहा था कि आंदोलन अब खत्म हो जाएगा।
हम्म
लेकिन शाम को परिस्थितियां बिल्कुल बदल गई, शाम को मामला पूरा उलट गया।
हम्म
जिस तरीके से Rakesh tikait के जैसे ही आंसू बहते हैं वो सैलाब की तरह जाता है। यूपी वेस्ट का एक आदमी, लेकिन अब जो है वो पूरे यूपी में जिस तरीके से आंधी सी चली थी, पूरे देश ने उस तस्वीरों को देखा।
हम्म
उसके बाद अगले दिन से महापंचायत को शुरू हो जाती है। महापंचायतों में जिस तरीके की भीड़ देखी गई, वो महापंचायत कम लगती है, वो चुनावी रैली ज्यादा लगती है। तो ऐसे में Rakesh tikait का जिस तरीके से जो कद है वो एकदम तेजी से जो बढ़ा है, उससे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आंदोलन को बहुत ज्यादा बल मिलने वाला है।
हम्म
जो सबसे पहले किसान नेता जो सबसे कमजोर माना जा रहा था, कमजोर कड़ी मानी जा रही थी, अब वो सबसे मजबूत कड़ी है यहाँ पर।
हम्म
लेकिन आंदोलन किस दिशा में जाएगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल Rakesh tikait ने जो अपना राजनीतिक जो वर्चस्व है वो बहुत मजबूत कर लिया है। अगर किसान नेता की बात करें तो वो अलग चीज है, लेकिन जो उन्होंने राजनीति के लिए जो वो दो बार चुनाव लड़े लेकिन दोनों बार हारे थे, लेकिन अब ऐसे में आज ऐसा लग रहा है कि वो बहुत मजबूत कैंडिडेट बनकर उभर आए हैं सामने।
हम्म हम्म
और ऐसे में क्योंकि अगले साल चुनाव भी होना है, तो परिस्थितियां बहुत गड़बड़ हो रही हैं यहाँ पर ये सरकार के लिए, भाजपा के लिए।
हम्म
तो भाजपा भी इस पे कहीं ना कहीं पूरी नजर बनाए हुए है। आंदोलन को कहीं देखिए, नैरेटिव बहुत जरूरी हो जाता है यहाँ पर।
हम्म
जिस तरीके से सरकार को चाहिए था कि वो किसानों के बीच जाकर बात करे, इसके उलट जो सरकार के लोग हैं वो नैरेटिव सेट कर रहे हैं। आतंकवादी जिस तरीके से बना दिया जाता है, खालिस्तानी जिस तरीके से बना दिया जाता है, ऐसे में ये सब चीजें ना होते हुए अगर इस चीज को अब दूसरी तरीके से की जा सकती थी, ये सरकार किसानों के पास जाती, उनसे बैठ के बात करती, क्या हल निकल सकता है वो निकालना चाहिए था।
हम्म
देखिए, कानून वापस होते हैं नहीं होते हैं वो एक अलग मुद्दा है, लेकिन मानवता के आधार पर वो किसान ही हैं, किसान हैं यहाँ बैठे हुए हैं सीमाओं पर। सरकार को चाहिए कि जाए उनसे बात करे, और यहाँ पर किसानों को भी चाहिए कि जिद्दीपना छोड़ना होगा, जिद्दीपने से कुछ नहीं मिलता।
हम्म
आप अपनी हट पर बैठे रहेंगे, वहां सरकार अपनी हट पर बैठी रहेगी, परेशान कौन होगा? यहाँ के आम लोग। तो ऐसे में किसानों को भी चाहिए कि थोड़ा सा दो कदम आगे चलकर बात करें, और सरकार को भी चाहिए कि दो कदम आगे चलकर बात करें। लोकतंत्र है, यहाँ पर आंदोलन का अधिकार हर किसी को है, लेकिन उसकी वजह से अगर दूसरे लोगों को परेशानी होती है तो ऐसे में किसानों को भी चाहिए कि थोड़ा समझदार बने और थोड़ी समझदारी दिखाएं। जिस तरीके से आज की हम लोग बात कर रहे थे, आज जो पहले चक्का जाम की बात की गई थी, लेकिन अब फैसला वापस ले लिया गया है।
हम्म
अब चक्का जाम को एक सीमित स्तर तक रखने की बात की गई है। तो ऐसे में ये बहुत अहम चीज़ है।
हम्म हम्म।
जिस तरीके से किसान नेताओं ने भी अपना रुख थोड़ा सा नरम किया है, ये आंदोलन के लिए और सरकार के लिए और साथ ही साथ वहां बैठे किसानों के लिए भी अच्छी चीज़ है। तो फिलहाल इस पेशकश में इतना ही। आप बने रहिए न्यूज़ वर्ल्ड india के साथ। धन्यवाद।